जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, जब जब ग्रहों की स्थिति बदलती है या ग्रह राशि बदलते हैं तो कई तरह के योग परिवर्तित होते हैं, कई तरह के योग बनते हैं। और अभी जो ग्रहों की स्थिति अगर आप देखें तो प्रत्येक ग्रह यानी नौ ग्रह हैं और ये जो नव ग्रह हैं ये एक दूसरे से नवम भाव यानी कि भाग्य भाव में मौजूद हैं। और जब ऐसी स्थिति होती है तो नव पंचक योग बनता है, नवपंचम योग बनता है। अब अगर ग्रहों की स्थिति हम देखें तो ग्रह वृषभ राशि में बुध मौजूद हैं, राहु मौजूद हैं और साथ में सूर्य भी हैं। और कर्क राशि में चंद्रदेव हैं, मिथुन राशि में शुक्र हैं और शनि वक्री स्थिति में बैठे हुए हैं मकर राशि में, गुरु कुंभ राशि में है। तो अगर इन ग्रहों की स्थिति देखी जाए तो ये एक दूसरे से भाग्य भाव में है, एक दूसरे से भाग्य भाव में होते हुए नवपंचम योग बना रहे हैं। और ये जो योग बना है ये लगभग 21 वर्ष के बाद बना है। और जब ऐसा योग बनता है, ये बहुत ही कम योग बनता है जब नव ग्रह एक दूसरे से भाग्य भाव में बैठे हुए हों, और अगर ये योग बनता है तो बहुत ही पावरफुल माना जाता है। इस योग का प्रभाव सभी लोगों पर देखने को मिलता है, सभी राशियों पर इस योग का प्रभाव होता है। और कुछ राशियों के लिए तो ये योग उनकी किस्मत चमकाने वाला, उनकी किस्मत को बदलने वाला माना जाता है। तो कौन सी वो राशियां होंगी? बारह में से चार राशियां ऐसी हैं जिनके लिए ये नवपंचम योग करोड़पति होने का यो, योग लेकर आया। करोड़पति होने का लाभ आपको इस अगले बीस दिनों में मिल सकता है। अगले बीस दिन इस योग का प्रभाव सबसे अधिक इन चार राशियों पर रहेगा जिनकी हम बात करने वाले हैं। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, वीडियो को अंत तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। इन चार राशियों में जो सबसे पहली राशि होगी वो मेष राशि होगी। मेष राशि वाले लोगों के लिए जबरदस्त ये योग बना हुआ है, बहुत ही पावरफुल योग है मेष राशि वाले लोगों के लिए। और ये अगले 20 दिनों तक योग आपके लिए करोड़पति होने का, धनवान होने का, मालामाल होने का योग बना रहा है, क्योंकि इस युग का योग का प्रभाव बहुत जबरदस्त होगा। देखिए, दूसरे भाव में आपके धन के भाव में राहु है, सूर्य है, बुध है, ये तीन ग्रह बैठे हुए हैं और ये नवपंचम योग बना रहे हैं धन भाव में। तो धन को बढ़ाने वाला, कार्य को बढ़ाने वाला, व्यापार में प्रगति लेकर आने वाला, और यहाँ शनि का प्रभाव भी आपके लिए रहेगा, क्योंकि शनि नवम भाव भाग्य भाव में है। तो इन चारों का नवपंचम योग बन गया। अब जब चार ऐसे शुभ ग्रहों का, ऐसे अच्छे ग्रहों का, यानी इस समय तो राक्षस ग्रह हो, चाहे शुभ ग्रह हो, चाहे अशुभ ग्रह हो, सभी का नवपंचम योग बना हुआ है। अब ये इन चारों का जो नवपंचम योग है ये आपके कार्यक्षेत्र में बढ़ावा देगा। दिमाग में नई नई योजनाएं आएंगी, नई नई तरकीबें आएंगी, किस तरह से आप पैसा कमा सकते हैं, किस तरह से आपके पास पैसा आ सकता है, आपकी मेहनत की जो गति है वो बढ़ेगी, यानी आप काफ़ी मेहनती होंगे इस दौरान। और मेहनत के ज़रिए ही आपके पास ये पैसा आने वाला है। कुछ लक साथ देगा, कुछ योगों का प्रभाव होगा, कुछ आपकी मेहनत होगी। तो ये योग मेष राशि वाले लोगों के लिए बहुत पावरफुल योग है। इसलिए इस योग के अंतराल में अगले 20 दिनों तक आप अपने प्रत्येक कार्य को समय से करें। कोई अगर आपको योजना मिलती है, कोई अगर आपको आ, कामयाबी की राह नज़र आती है तो उस नज़र उस कामयाबी की राह को पकड़ कर बैठें। किसी मौके को हाथ से न जाने दें, क्योंकि ऐसा जो योग है बहुत कम मिलता है कि जब नौ के नौ ग्रह ही नवपंचम योग में बैठे हों, एक दूसरे से भाग्य भाव में बैठे हुए हों। तो ये थी पहली राशि। अब दूसरी राशि, तो दूसरी राशि खुद वृषभ राशि ही है। वृषभ राशि के अंदर ही ये तीन ग्रह मौजूद हैं और भाग्य भाव यानी नवम भाव में गुरु बैठे हुए हैं, कुंभ राशि में गुरु हैं। तो अब यहाँ गुरु के साथ भी नवपंचम योग है। और देखिए अगर तो यहाँ इनका जो नवपंचम योग बनेगा ये जबरदस्त लाभ आपके लिए भी देने वाला होगा। आपके धनवान होने का योग, रुका हुए धन की प्राप्ति का योग, फंसा हुआ धन प्राप्ति का योग, कहीं पेंशन रुकी हुई थी, कहीं पैसा फंस गया था तो वो आपको वापस मिल सकता है। तो ये समय ऐसा होगा जब आप अपने आप को एक अगर ऊंची पदवी पर देखना चाहते थे तो उस ऊंची पदवी पर आप पहुंच पाएंगे। आपको अनुकूल समाचार सुनने को मिलेंगे। जिस क्षेत्र में आप काम करते हैं उन क्षेत्रों में आपको सफलता हासिल होगी। अब देखिए, जो व्यक्ति जिस तरह का काम करता है उसी के अनुसार उसको उसका रिजल्ट देखने को मिलता है और उस के अनुसार आपको उसका कई गुना रिजल्ट देखने को मिलता है। तो आप जिस भी क्षेत्र से जुड़े हैं उससे कई गुना लाभ आपको प्राप्ति होगी। शैक्षिक कार्य से जुड़े हैं तो वहाँ सफलता मिलेगी। कोई आपका आ, आ, कहीं आपका प्रमोशन रुका हुआ था, प्रमोशन हो जाएगा। कहीं आपको तबादला कराना था तो वहाँ आप जा सकेंगे। बिजनेस करते हैं तो वहाँ लाभ की प्राप्ति होगी। यानी आय वृद्धि के जबरदस्त योग आपके लिए बने हुए हैं। अब तीसरी राशि, तीसरी राशि है सिंह राशि। सिंह राशि वाले लोगों के लिए बहुत ही अनुकूल, बहुत ही अच्छे, जितने भी कार्य बंद पड़ गए थे सारे कार्य बनेंगे। जितने कार्य तीव्र मंदी गति से चल रहे थे तीव्र चलने लगेंगे। आपका जो वित्तीय पक्ष है, जो आर्थिक स्थिति है, जो धन की स्थिति को दर्शाते हैं, ये सभी चीज़ें सुधरेंगी। निजी संबंध बेहद सहायक साबित होंगे इस दौरान। आपके जो संबंध हैं वो आपके काफ़ी काम आने वाले हैं आपके कामकाज के लिए। और एजुकेशन के क्षेत्र से जुड़े हैं तो वहाँ से भी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। कोई नया कार्य शुरू किया है, नए कार्य में आपको तरक्की देखने को मिलेगी। यानी ये नवपंचम योग आपके लिए भाग्य के द्वार खोलने वाला होगा।
पैसों की कमी पूरी करने वाला ये योग कहा जा सकता है। आत्मविश्वासी बनेंगे, मान सम्मान बढ़ेगा सिंह राशि वाले लोगों का, तो आपके लिए भी ये योग बड़ा ही जबरदस्त रहेगा। चौथी और अंतिम राशि कुंभ राशि है। ये इन चारों में सबसे अधिक प्रभावशाली या तो मेष राशि या फिर उसके बाद कुंभ राशि। इनको भी अच्छा मिलेगा सिंह और सिंह राशि और वृषभ राशि, लेकिन कुंभ राशि वाले लोगों के लिए जो शनि है बारहवें भाव में वक्री हैं, गुरु आपके भाव में बैठे हुए हैं, आपके घर में बैठे हुए हैं, और इन सभी का जो प्रभाव होगा वो कामकाज में गजब की तेजी लेकर आएगा। कार्यक्षेत्र में प्रभाव बढ़ेगा, प्रभावशाली व्यक्तित्व बनेगा, बड़े प्रभावशाली व्यक्तित्व के होंगे लोग, आपकी बातों को सुनेंगे, विचारों से सहमत होंगे, जहां चाहेंगे वहां आपको लाभ की प्राप्ति होगी। स्टूडेंट्स हैं, एजुकेशन से जुड़े हैं, वहां सफलता प्राप्त कर पाएंगे, स्टूडेंट्स को अच्छी सफलता देखने को मिलेगी। मन में प्रसन्नता का भाव रहेगा, काफ़ी प्रसन्न आप इस दिनों में रहने वाले हैं। तो अगले आने वाले 20 दिन आपके लिए बहुत ही लाभदायक होने हैं। किसी भी काम को, किसी भी काम में आलस नहीं करना है, अपने काम पर ध्यान देना है, क्योंकि ये वो समय होगा जो बरसों के बाद आता है। ऐसा योग बरसों के बाद बनता है और जब बन जाए तो उसका पूरा लाभ उठाएं। आलस त्याग दें, जिस काम में मन लगाया है उस काम में लग जाएं, जहां आपको आगे बढ़ने से कोई रोक ना पाए। तो इस योग का पूरा लाभ आपको उठाना है। किसी भी काम को छोड़कर अपने कामों की तरफ ध्यान देना है। लोगों की बातें सुननी है तो लोगों की बातें सुने, विचारों से सहमत होंगे लोग आपके। तो बहुत ही शुभ ये इन चार राशियों के लिए रहने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।